हेलो एवरीवन, मैं राज भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। आज जो मैं आप सबके सामने जो नेक्स्ट वीडियो लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ application of Gauss theorem. ठीक है, ये application of Gauss law जिसमें हम पढ़ेंगे आप आज हम जो पढ़ेंगे electric field due to an infinite जो प्लेन सीट ऑफ चार्ज, यानी आपके पास क्या है, कोई infinite plane sheet of charge है, उसके कारण आपको Electric field निकालना है। ठीक है, और किसकी हेल्प से, गॉस लॉ की हेल्प से। तो इसको हम समझेंगे कुछ इस तरीके से। सपोज आपके पास कोई सीट है, ठीक है, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बनाई है एक सीट, ठीक है, और ये प्लेन सीट है आपकी, और कैसी इनफाइनाइट, इनफाइनाइट मतलब ये बहुत लॉन्ग है आपकी, ठीक है, तो इस तरीके से एक सीट होगी। अब ये जो प्लेन सीट होगी उसमें चार्ज होगा, तो चार्ज कुछ तरीके से होगा, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा प्लस प्लस प्लस, इसकी इस सरफेस में भी और इस सरफेस में भी प्लस प्लस चार्ज, ठीक है, तो इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगा इसमें चार्ज, और उस प्लेन सीट को हम कुछ इस तरीके से रखेंगे, ठीक है, कैसे रखेंगे, इस तरीके से रखेंगे। अब इस प्लेन सीट के कारण मान लो यहाँ पे आपको मैग्नेटिक, अ, Electric field निकालना है या इस पॉइंट पे Electric field निकालना है, तो उसको हम गॉस लॉ की हेल्प से निकालेंगे। ठीक है, तो पहले हम क्या करते हैं, एक प्लेन सीट बना लेते हैं। ठीक, तो प्लेन सीट किस तरीके से बनाएँगे, देखो इस तरीके से मैंने एक इनफाइनाइट क्या बना रहा हूं, एक प्लेन सीट बना रहा हूं आपकी, ठीक है, इस तरीके से बना दिया। अब इसमें क्या है, प्लस चार्ज है, क्या है, प्लस चार्ज इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट है, ठीक, और उसको मैंने कुछ इस तरीके से रखा हुआ है, तो यानी इसके दोनों साइड प्लस चार्ज है, इस साइड भी और इस साइड भी, ठीक है। और इसकी जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है ना, यहाँ पे ये जो सीट है, सीट की अगर मैं सरफेस चार्ज डेंसिटी, डेंसिटी निकालूं, सरफेस चार्ज डेंसिटी, ठीक है, तो इसको हम किससे, सिग्मा से डिनोट करते हैं, तो ये होगा क्यू अपॉन, क्यू अपॉन, ठीक है, ए, यानी इसके यूनिट एरिया में कितना चार्ज है, ठीक है, यूनिट एरिया में कितना चार्ज है वही इसकी क्या होती है, सरफेस चार्ज डेंसिटी। तो यहाँ पे सिर्फ इसकी जो सरफेस चार्ज डेंसिटी वो है sigma, sigma equal to Q upon A. अब आपको देखो इस तरीके से अगर मान लो मैंने सीट को रखा है, तो ये क्या करेगा, मान लो हमें क्या करना है, Electric field निकालना है, तो पॉइंट मान लो यहां से आर डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है, ठीक है, आर डिस्टेंस, इस सीट से आर डिस्टेंस पे क्या है, एक पॉइंट पी है, जहां पे आपको क्या करना है, Electric field निकालना है। ये पॉइंट पी ले लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपको Electric field निकालना है। ऐसी इस साइड भी होगा, है ना, इस साइड भी एक पॉइंट पी होगा जहां पे आपको Electric field निकालना होगा, ठीक है। तो अभी मैं एक, एक साइड ले रहा हूं, तो यहाँ पे आपको Electric field निकालना है, ठीक। अब आपको पता है Electric field की डायरेक्शन, अब आपका जो भी पॉजिटिव चार्ज होता है ना, उससे Electric field, Electric field की डायरेक्शन ऐसे होती है, परपेंडिकुलर बाहर की तरफ, ठीक है, यानी ऐसे बाहर की तरफ जाएगा, ठीक।
अब हम क्या करते हैं, जिस पॉइंट पे हमें Electric field निकालना होता है ना, उसको हम क्लोज करके क्या बनाते हैं, कोसाइन सरफेस बनाते हैं, क्योंकि आपको पता है गॉस लॉ क्या होता है, क्लोज सरफेस के लिए निकलता है, ठीक है। जैसे मान लो आपको कोई चार्ज क्यू है, ठीक है, तो आपको इसको क्या करना पड़ेगा, क्लोज करना पड़ेगा, तब गॉस लॉ लगेगा, ठीक। तो जैसे आपका मान लो ये चार्ज है और इस पॉइंट पी पे आपको निकालना है, तो पहले आप इस चार्ज को आपको क्लोज करके एक क्या बना, बनाना पड़ेगा, गोसाइन सरफेस बनाना पड़ेगा। तो जिस पॉइंट पे हमें निकालना होता है ना, वहाँ से हम क्या करते हैं, क्लोज सरफेस बनाते हैं, ठीक है। तो अभी मैं पी को थोड़ा दूर बना लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से अगर मेरे को क्लोज सरफेस बनाना है तो मैं इसकी डिस्टेंस are ले लेते हैं यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बनाना पड़ेगा आपको, एक आपका बनेगा यहाँ पे, जो यहाँ पे क्लोज सरफेस बनेगा ना, वो आपका बनेगा सिलेंडर, ठीक है। क्या बनेगा, सिलेंड्रिकल शेप में बनेगा ये, इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से एक सिलेंड्रिकल सरफेस, क्लोज सरफेस बन जाएगी आपकी, ठीक है। यानी इन सबको इसके सीट के चार्ज को क्लोज करते हुए कैसी सरफेस बन रही है आपकी, एक सिलेंड्रिकल सरफेस बन रही है, जिसको हम क्या बोलेंगे, गोसाइन सरफेस, ठीक है। क्या बोलेंगे, गोसाइन सरफेस, ठीक है। कुछ इस तरीके से बनाइए। अगर मैं आपको दिखाऊं तो जैसे मान लो ये सीट है, ठीक है, और इस मान लो आपको किसी पॉइंट पी पे निकालना है, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस तरीके से इसको क्लोज करना पड़ेगा, इधर से भी और इधर से भी, ठीक है, इस तरीके से। तो आपको क्या दिख रहा है, ये सिलेंडर की, सिलेंड्रिकल शेप में दिख रहा है कुछ इस तरीके से। तो इस तरीके से ये डायग्राम आपका, ठीक है। अगर आप अच्छे से समझ सकते, इससे आप अच्छे से समझ समझ जाओगे। तो हमने क्या करा, इस तरीके से क्या बना दी, सिलेंड्रिकल क्लोज सरफेस बना दी आपकी, ठीक है, इस तरीके से। तो इसके अंदर क्या हो गया, चार्ज क्या हो गया, इनक्लोज हो गया आपका, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इस पॉइंट पे निकालना है आपको Electric field, ठीक। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अब यहाँ पे देखो प्लस के कारण जो Electric field की डायरेक्शन होगी, अब मैं इसको सरफेस ले लेता हूँ, इस सरफेस को S1 ले लेता हूँ, इसको S2 ले लेता हूँ, और ये जो पूरी कर्व है ना बीच में, उसको S3 ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे ये था हमारा ये, तो इसमें मैं इसको मैंने S1 ले लिया, इसको S2, और ये जो बीच वाला है इसको S3 ले लेंगे, ठीक है। तो ये आपकी हो गई S3, ठीक। अब आपको क्या करना है यहाँ पे, अब आपको क्या करना है यहाँ पे Electric field देखना है, ठीक है। तो प्लस के कारण मैंने बताया S1 पे जो Electric field होगा सीधा बाहर की तरफ होगा ई, ठीक है। S2 पे भी जो Electric field की डायरेक्शन होगी वो सीधा बाहर की तरफ होगी, क्योंकि प्लस के कारण सीधा बाहर की तरफ, और S3 में भी इस तरीके से बाहर की तरफ होगी, ठीक है, इधर की साइड। अब हम क्या करेंगे, अब हमें देखो गॉस लॉ लगाना है, तो गॉस का जो फॉर्मूला होता है ना, phi equal to Q in upon एप्सिलॉन not. तो यहाँ पे जो टोटल फाई की वैल्यू निकालेंगे हम, टोटल फाई का मतलब यहाँ से कितना फील्ड पास हो, पास हो रहा है, यहाँ से कितना Electric field, कितना फ्लक्स पास हो रहा है, यहाँ से कितना फ्लक्स पास हो रहा है, यहाँ से कितना फ्लक्स पास हो रहा है, और ये जो कर्व सरफेस है इससे कितना फ्लक्स पास हो रहा है, उस टोटल फ्लक्स को हमें निकालना पड़ेगा और वो वैल्यू यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। तो तब हमारा Electric field की वैल्यू आ जाएगी, ठीक। तो अब हमें, हमें क्या करना है, अब इस सरफेस अगर हमें क्या निकालना है कितना फ्लक्स पास हो रहा है, तो उसके लिए पहले हम छोटा सा एक सरफेस लेंगे, ठीक है, एरिया एलिमेंट लेंगे, ठीक। वैसे ही हम यहाँ पे लेंगे एक एरिया एलिमेंट और एक इसका ले लेते हैं हम कहीं पे, यहाँ पे मैंने एक एरिया एलिमेंट ले लिया, ठीक है। इसको मैं बोलूँगा डी एस वन बोल लेता हूँ, ठीक है। इसको मैं बोल देता हूँ D S two, D S two, ठीक है। अगर आप डी एस वन की डायरेक्शन देखोगे ना तो सेम टू सेम इसी डायरेक्शन में होगा जहां पे Electric field होगा, ठीक है। यानी इसकी डायरेक्शन भी क्या होगी, सेम होगी यहाँ पे, और इसमें भी क्या होगी, यहाँ पे सेम होगी, ठीक है। तो यानी यहाँ पे Electric field और डी एस टू है, ये आपका डी एस वन है, ठीक है। इनके बीच में जो एंगल बन रहा होगा ना, यहाँ पे जीरो बन रहा है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो डी एस थ्री की जो, जो आपने डी एस थ्री लिया है, यहाँ पे इसकी डायरेक्शन परपेंडिकुलर बाहर की तरफ होगी, तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा 90 बनेगा, क्या बनेगा, 90। तो आपको दिख रहा है कि हर जगह अलग अलग एंगल बन रहा है। तो हम यहाँ पे टोटल Electric field निकालेंगे इसका, ठीक है। तो टोटल Electric field निकालने के लिए पहले हमने क्या कर लिया, इस सरफ, इस टोटल जो सरफेस है ना इसका एरिया ले लिया ए, वैसे इस टोटल सरफेस का एरिया भी हमने क्या ले लिया ए, ठीक है। तो अगर पहले हम क्या करेंगे, इतने एरिया से, इतने जो एरिया एलिमेंट से कितना फ्लक्स पास हो रहा है वो निकालेंगे, उसका इंटीग्रेशन करेंगे तो पूरे का आ जाएगा। वैसे यहाँ से इतने एरिया एलिमेंट से कितना फ्लक्स पास हो रहा है पहले वो निकालेंगे, फिर पूरे का इंटीग्रेशन करेंगे तो टोटल का आ जाएगा। और वैसे ही इस ऊपर वाले का भी कर लेंगे। तो पहले हम निकालते हैं एस वन से, तो flux, flux passing from S one surface, ठीक है। तो एस वन सरफेस से कितना फ्लक्स पास हो रहा है, फाइव वन ले लेते हैं इसे। तो आपको पता है फॉर्मूला होता है, एस वन ले लेते हैं इसे, ठीक है, E D S one cos theta. अब यहाँ पे देखो यही फॉर्मूला होता है, तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा ना ई और डी एस के बीच में जीरो बनता है, तो कॉस जीरो क्या होता है वन, तो फाइव वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ई तो बाहर आ जाएगा आपका, ठीक है। और ये टोटल का जब आप क्या करोगे यहाँ पे इंटीग्रेशन जो होगा डी एस वन का होगा, ठीक है, एस वन के रिस्पेक्ट में कॉस थीटा, तो ये कितना हो जाएगा ई। अब देखो इस डी एस का आप इंटीग्रेशन करोगे तो टोटल बनना पड़ेगा इसको, ठीक है, यानी टोटल पूरा पूछ रहा है वो, तो इसकी वैल्यू कितनी है ए, कितनी है ए, ठीक है। डी एस वन का इंटीग्रेशन करोगे तो मतलब ये छोटे छोटे ऐसे डी एस वन होंगे तो सब मिलके क्या बन जाएंगे, ए बन जाएंगे। ऐसे आपको flux passing from S two surface, ठीक है, एस टू से कितना फ्लक्स पास हो रहा है वो निकालेंगे, तो phi two equal to E D S two cos theta, ठीक है, ये ले लिया हमने। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो इसके बीच में भी जीरो डिग्री का एंगल बन रहा है डी एस टू और ई के बीच में, तो कॉस जीरो कितना होता है वन, तो ये भी कितना बनेगा फाइव टू, तो वन हो जाएगा, तो इसको बाहर ले लेंगे और इसका इंटीग्रेशन कर देंगे, ठीक है, डी एस टू का, तो इसका भी कितना आएगा, इसका भी हमने एरिया ए ले रखा है तो ये भी कितना हो जाएगा ए इंटू ए, ठीक है। अगर हम इस वाले का देखें flux passing from S three surface, तो इसका देखें तो यहाँ पे 90 डिग्री का बन रहा है, तो कॉस 90 तो डायरेक्ट जीरो हो जाएगा, तो फाइव की वैल्यू की फाइव थ्री की वैल्यू में डायरेक्ट जीरो रख रहा हूँ, ठीक है, कॉस 90 क्या हो जाएगा जीरो, ठीक, तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, इसको डायरेक्ट जीरो रख दिया, ठीक है। अब हम देखेंगे total, total flux phi T अगर मैं निकालूं तो सबको जोड़ दूंगा, phi one plus phi two plus phi three, तो अगर मैं इनको जोड़ूं तो क्या बनेगा, ई ए, पहले की वैल्यू ई है, दूसरे की भी ई ए है और तीसरे की क्या है जीरो, तो टोटल कितना हो गया टू ई ए हो गया, ठीक है, फाइव टोटल, ठीक। अगर अभी तो हमने जो सरफेस चार्ज डेंसिटी निकाली थी सिग्मा, वो हमने निकाली थी पूरी सीट की, अगर हम किसकी निकालें गोसाइन सरफेस की, ठीक है, गोसाइन सरफेस की सरफेस नहीं, गोसाइन सरफेस में कितना चार्ज इंक्लोज है, क्योंकि यहाँ पे क्यू इन की वैल्यू भी रखनी है हमें। अगर आप गॉस थ्योरम देखोगे तो क्यू इन, क्यू इन मतलब इस गोसाइन सरफेस के अंदर कितना चार्ज आया है, ठीक है। तो चार्ज, एक minute, charge on Gaussian surface, ठीक है, तो चार्ज अगर आपको निकालना है, है ना, तो क्या, क्या फॉर्मूला लगेगा, यहाँ से क्यू की वैल्यू अगर आपको निकालनी है तो सिग्मा इंटू ए होता है, क्या होता है सिग्मा इंटू ए, तो इतना चार्ज उसके अंदर होगा, क्यू इन लिख सकता हूं मैं इसको, ठीक है, किसके अंदर, गोसाइन सरफेस के अंदर। अब यहाँ पे देखो फ्रॉम गॉस थ्योरम या गॉस लॉ, ठीक है, तो फाई टोटल फ्लक्स जो होता है इनक्लोज, जो फ्लक्स पास होता है वो किस, किस, किसके बराबर होता है, Q in upon epsilon naught. अब यहाँ पे क्या करो, इसकी वैल्यू रख दो, तो टोटल फ्लक्स कितना आया था मेरे यहाँ पे two E A equal to Q in की वैल्यू कितनी है sigma into A upon epsilon naught, रख दिया मैंने, है ना, क्यू इन की वैल्यू भी रख दी और सिग्मा ये क्यू टू की वैल्यू भी रख दी। तो यहाँ से हमें Electric field निकालना है, तो Electric field की वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो ए से ए कट जाएगा तो sigma upon two epsilon naught. तो यानी किसी प्लेन सीट के कारण आर डिस्टेंस पे कोई अगर पॉइंट पी है तो उस पर Electric field की वैल्यू ये होती है, ठीक है। तो चाहे आप इधर देखो चाहे इधर देखो, तो इतना Electric field आपका बनेगा। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। प्लीज अगर कहीं पे दिक्कत हो प्लीज कमेंट कीजिएगा। Thank you.